दरअसल भारत जल्द ही बुलेट ट्रेन दौड़ाने की राह पर आगे बढ़ रहा है, जो कि भारत का एक हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट है, क्योंकि इसके लिए भारत में मुंबई और अहमदाबाद के बीच ट्रैक बिछाया जा रहा है, जिसका 80 परसेंट काम पूरा भी हो चुका है। लेकिन यह काम जापान के साथ मिलकर किया जा रहा है, इसलिए इसमें कुछ चुनौतियों का भी सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि यह भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में एक महत्वपूर्ण बदलाव लाएगा और देश को दुनिया के लीडिंग रेलवे देशों में शामिल होने में मदद करेगा। और यह एक हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट है तो इससे जो यात्रा का समय है वह पहले से लगभग आधा हो जाएगा, क्योंकि मुंबई और अहमदाबाद के बीच बुलेट ट्रेन को चलाने के लिए जो ट्रैक तैयार किया जा रहा है उस पर बुलेट ट्रेन की स्पीड 250 से 340 किलोमीटर प्रति घंटे की होने वाली है। हालांकि इसमें दिक्कत वाली बात यह है कि भारत में जो बुलेट ट्रेन का ट्रैक तैयार किया जा रहा है, इसमें इन्वेस्टमेंट तो भारत के द्वारा किया जा रहा है, लेकिन इसमें जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है वह पूरी तरीके से जापान की है, क्योंकि देखा जाए तो जापान पिछले कई सालों से बुलेट ट्रेन के मामले में सबसे आगे रहा है और हमारे पास हाई speed bullet train को बनाकर खुद के बलबूते दौड़ाने की टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है। और इसलिए जापान अब बुलेट ट्रेन की कीमत को भारत के लिए बढ़ा चुका है और बुलेट ट्रेन बनाने वाली जापान की कंपनी हिताची और कवासाकी दोनों कंपनियों का कहना है कि वह एक बुलेट ट्रेन के लिए इंडियन रेलवे से लगभग 460 करोड़ रुपए लेंगे। और देखा जाए तो यह एक हिसाब से काफी ज्यादा अमाउंट है जो कि इंडियन रेलवे से जापान की कंपनी मांग कर रही है। वहीं दूसरी तरफ जापानीज कंपनी का कहना है कि भारत में क्लाइमेट चेंज बिल्कुल अलग है, इसलिए हमारे पास जो एग्जिस्टिंग बुलेट ट्रेन है उनमें भारत के एनवायरनमेंट के हिसाब से बदलाव करने होंगे। और क्योंकि यह ऑन दी सेल प्रोडक्ट नहीं है, इसलिए जापान की बुलेट ट्रेनों को प्रॉपर तरीके से भारत में दौड़ने के लिए उसमें बहुत सारे मॉडिफिकेशन करने होंगे, जैसे कि एयर कंडीशनिंग और फिर धूल को कंट्रोल करने के लिए क्या-क्या किया जाना है, इन सभी को फिगर आउट करके भारत की वेदर कंडीशन के हिसाब से मॉडिफिकेशन किया जाएगा। इसलिए जापान से इंडियन रेलवे के लिए बुलेट ट्रेन लेना थोड़ा महंगा पड़ रहा है। वैसे जापान को जब इसकी कीमत बढ़ाना ही था तो जापान की बुलेट ट्रेन बनाने वाली कंपनियां भारत की आईसीएफ, जो कि इस समय इंडियन रेलवे के प्रोजेक्ट को संभाल रही है, इनके साथ मिलकर इन बुलेट ट्रेन को बना सकती थी। इससे हमारे लिए बुलेट ट्रेन थोड़ा सस्ती पड़ जाती और इन बुलेट ट्रेन को जापान की टेक्नोलॉजी पर भारत में बनाकर तैयार कर लिया जाता। लेकिन शायद जापान ऐसा करना ही नहीं चाहता।
खैर, कुछ भी हो, भारत की आईसीएफ इस समय बुलेट ट्रेन को खुद डेवलप करने पर जुट चुकी है। हालाँकि भारत में जो बुलेट ट्रेन बनाई जा रही है, वह जापान के जैसे एडवांस और हाईटेक तो नहीं होगी, जैसे कि वैक्यूम टॉयलेट और अन्य तमाम आधुनिक फीचर्स नहीं होंगे, क्योंकि भारत जो बुलेट ट्रेन डिजाइन कर रहा है वह कॉस्ट फोकस्ड है, यानी कि इसे कम लागत में बनाने का डिसीजन लिया गया है। इसलिए यहां पर वैक्यूम टॉयलेट की बजाय बायो टॉयलेट यूज किए जाएंगे। और दूसरी खास बात यह है कि इन बुलेट ट्रेन को इस तरह से डिजाइन किया जा रहा है ताकि 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में आसानी से सरवाइव कर सके और इसके संचालन में कोई भी दिक्कत ना हो। और आपको बता दें कि भारत के लिए बुलेट ट्रेन को डेवलप करना उतना भी ज्यादा मुश्किल भरा काम नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी भारत में वंदे भारत एक्सप्रेस चल रही है, जो कि देखा जाए तो एक प्रकार से बुलेट ट्रेन की टेक्नोलॉजी पर ही ज्यादातर बेस्ड है। और कमाल की बात यह है कि यह भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है और इसे मेक इन इंडिया पहल के तहत भारतीय रेलवे के इंजीनियरों और वैज्ञानिकों द्वारा विकसित किया गया है और इसे मात्र 18 महीने के समय अंतराल में भारत की आईसीएफ यानी कि इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने खुद भारत में स्वदेशी तौर पर डिजाइन और डेवलप करके तैयार कर लिया। और इसमें ऐसी कोई भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं किया गया है जिसके लिए हमें जापान या फिर किसी अन्य देश के सामने हाथ फैलाना पड़ा हो। लेकिन इसमें मैग्नेटिक फील्ड वाली टेक्नोलॉजी का उपयोग नहीं किया गया है, जिससे इसकी जो अधिकतम रफ्तार है वह 180 किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि इसे हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट के तहत अभी नहीं माना जा रहा है। बाकी आपको क्या लगता है कि हमें जापान से बुलेट ट्रेन खरीदनी चाहिए या फिर खुद बनाने पर फोकस करना चाहिए?